हाय हाय गाइस आज मैं चीज़ बना रहे चीज़ तो भूल गया। तो फिर।
Hello everyone, welcome back to my channel Maa Beti easy recipe. So guys, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चिप्स की रेसिपी। गाइस बहुत ही ज़्यादा क्रंची करारे बनते हैं और वाइट वाइट एकदम बन के तैयार होते हैं और इन्हें बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है, झटपट हमारे बन के तैयार हो जाते हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। सो गाइस, उसके लिए मैंने लिया है आलू। ये हमारे बड़े साइज़ के आलू हैं और इसे मैं अच्छे तरीके से अब छील लूँगी। और ऐसे मैंने सारे, जैसे ही आप आलू छीलो ना तो तुरंत ही एक भगोने में, मतलब बड़े बर्तन में आप पानी रख लीजिएगा और उसमें अपने आलू डालना शुरू कर दीजिएगा। और फिर अब मैं क्या करूँगी, चिप्स कटर जो आता है ना उसे मैं ले लूँगी और जो मेरे आलू है ना, आपको तुरंत ही चिप्स कटर में कट करके तुरंत पानी में रखना है। तो आप जैसा कि देख सकते हो कटर में पानी में ही रख रही हूँ। ये आप देख सकते हो कितने अच्छे तरीके से हमारे कट हो रहे हैं चिप्स हमारे। तो ऐसे मुझे सारे चिप्स कट कर लेने हैं गाइस और ये बहुत ही इजी तरीके से कट हो रहे हैं। तो गाइस हमारे इतने चिप्स कट हो गए। तो अब मैं क्या करूँगी, इसे वाइट कलर मतलब एक तरफ पानी में मैंने डाल दिया और फिर उसमें से मैंने चेंज करके दूसरे बाल्टी में पानी में अपने चिप्स को डाल दिया। फिर गाइस उसमें से मैंने चेंज करके दूसरे बर्तन में पानी में अपने चिप्स डाल दिए। चिप्स मतलब मुझे, और ये मैंने ओवरनाइट के लिए भिगो के रख दिया था। एकदम ही सुबह हो गई गाइस, एकदम पानी साफ़ है। और इसे मैंने टोटल चार से पाँच पानी धोया था और दूसरे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर रही थी। फिर मैंने यहाँ आधा भगोना पानी चढ़ा दिया है बॉयल होने के लिए, गर्म होने के लिए। तो गाइस मैंने ढक के गर्म होने के लिए रख दिया था और अब मेरा ये गर्म हो चुका है। तो इसमें मैंने क्या करूँगी ना, जो मेरे चिप्स हैं ना उसे मैं उबाल लूँगी फटाफट से। तो मैंने यहाँ चिप्स था हमारा पानी में, अब मैं उसे फटाफट से छान लेती हूँ। जो हमारा छन्नी वाला बर्तन जाली वाला ले लूँगी और फिर उसमें मैंने ऐसे रखती रहूँगी रखती रहूँगी तो जो पानी है ना नीचे छन जाएगा। और अब मैं क्या करूँगी, जो गर्म वाला हमारा पानी था जिसमें हमें बॉयल करना था अपने चिप्स को, तो अब मैंने उसमें ना थोड़ा चिप्स डालना शुरू कर दिया है। तो ऐसे मैंने सारे धीरे धीरे करके सारे चिप्स मैं इसमें डाल दूँगी। फिर एक बार ऐसे चम्मच से मिक्स कर लेंगे, चला लेंगे। तो अब मुझे इसे ढक के रख देना थोड़ी देर के लिए। और गाइस थोड़ी देर बाद जब मैं ऐसे हटा रही हूँ प्लेट को अपने, तो अब आप देख सकते हो कितने मतलब झाग झाग हमारा बन गया है। तो अब मुझे इसे ढकना नहीं है, बस चलाते हुए इसे मुझे उबाल लेना है। और कैसे उबालना है मैं आपको बताऊंगी, कितना उबालना है कितना नहीं उबालना है। ज़्यादा आपको ओवर कुक नहीं करना है, इस बात का ज़्यादा आपको ध्यान रखना है। और इससे आप ऐसे चलाते रहिएगा।
और मैं इसको एक चिप्स निकाल के आपको दिखा रही हूँ। और अब आप देख सकते हो कितने तेज़ी तेज़ी हमारा पानी खौल रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, एक चिप्स आपको निकाल के दिखा रहे हैं कितने ईजिली तरीके से हमारे नाखून की मदद से, उंगली की मदद से, से कट हो जा रहा है। ये आप देख सकते हो। और अब मैं इसे मोड़ के भी आपको दिखाऊंगी। फिर से मैंने एक चिप्स लिया है और अब मुझे इससे क्या करना है, पहले तो मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ, नाखून से इतनी ईजिली तरीके से कट हो जा रहा है। और अब आपको कैसे पहचानेंगे कि अरे कि हमारा परफेक्ट टुक हो चुका है। अब मैं आपको ऐसे मोड़ के दिखाऊंगी तो ये हमारा टूट भी नहीं रहा है, ईजिली मुड़ भी जा रहा है हाफ हाफ। एंड आपको जो आलू उबलता है ना, वैसे आपको इसे नहीं उबालना है। तो गाइस हमारा इस स्टेज पे अब हम अपने चिप्स को निकाल लेते हैं फटाफट से भगोने में से। और कम उबलेगा तो भी हमारा चिप्स काला हो जाता है, तो इस बात का ज़्यादा आपको ध्यान रखना उबालने के प्रोसेस में। और फटाफट से अब मैं बड़े से चम्मच की मदद से अपने चिप्स को निकाल लेती हूँ पानी में से। और गाइज़ ऐसे ही मैंने सारे अपने चिप्स को निकाल लूँगी। गाइज़ वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और करारे बन के चिप्स तैयार होते हैं। इस तरीके से आप भी ज़रूर बनाइएगा अपने घर पे। और वाइट वाइट भी एकदम बन के तैयार होते हैं। और इसी पानी में और उसी प्रोसेस से मैं फटाफट से अपने बाकी चिप्स को भी छान लेती हूँ, उबाल लेती हूँ। एंड सारे हमारे चिप्स उबल चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, धूप में साड़ी मैंने एक रख दी थी और उसके ऊपर मैं फटाफट से अपने चिप्स को डालना शुरू करती हूँ। एक एक पीस को मैं अलग अलग करके ऐसे डाल रही हूँ दूर, अरे और एक के ऊपर आपको एक नहीं चढ़ा चढ़ा के डालना है, वरना फिर हमारे चिप्स चिपक जाएंगे। ये आप देख सकते हो, मेरा एक छोटा सा बच्चा भी हेल्प करा रहा है मेरा। और ऐसे ही आपको सारे चिप्स को अलग अलग कर करके डालते जाना है एक एक। यहाँ चिप्स डालने वाले प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम लग जाता है गाइस, और लेकिन हाँ बन के जब तैयार होता है ना तो जो मतलब अलग ही खुशी मिलती है, इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। और ऊपर से वाइट वाइट भी एकदम बनते हैं हमारे, देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आप ये बना के रख दीजिए, बच्चे तो बाहर वाले चिप्स खाने ही भूल जाएंगे। मैंने सभी चिप्स को फैला दिया है धूप में। और गाइस ये हमारा शाम का टाइम है, एकदम ही हमारे चिप्स सूख चुके हैं अच्छी तरीके से।
और कितना ज़्यादा खिला खिला इसका हमारा कलर आया है, मैं आपको हाथ में भी लेके दिखा रही हूँ। और साथ में हमारे बच्चे भी आए हैं तो वो भी आपको दिखा रहे हैं। और इतने सारे हमारे बन के तैयार हो गए, एक बार आप इसे बना लीजिए। तो गाइस बाहर के चिप्स खाना तो बच्चे भूल ही जाएँगे। और कितने अच्छे से हमारा कलर भी आया तो आइए। और अब इसमें से थोड़ा सा छान के भी आपको दिखा देते हैं कि कितना प्यारा सा कलर आया है वाइट वाइट। अब हम क्या करेंगे, हमने यहाँ तेल को गर्म करने के लिए रख दिया था तो हमारा तेल गर्म हो चुका था, तो उसमें हमने अपने चिप्स को डाला। तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी से हमारा छन गया चिप्स। और इसी प्रोसेस में मैं सारे अपने चिप्स को छान लेती हूँ। आप वीडियो में देख सकते हो कितने ज़्यादा हमारे वाइट वाइट चिप्स बन के तैयार हुए हैं। प्लीज़ इसी प्रोसेस में आप भी बनाइएगा, आपके भी ऐसे एकदम वाइट वाइट चिप्स बन के तैयार होंगे। ऐसे मैंने अपने चिप्स को सारे तल लिया है थोड़े थोड़े। तो गाइज़ हमारे चिप्स तल के भी तैयार हो गए। मैंने आपको थोड़ा सा तल के दिखाया है कितना अच्छा सा हमारा कलर आया है, प्यारा सा वाइट कलर। और इसके ऊपर थोड़ा सा मैं स्प्रेड करूँगी, कुछ मसाले ऐड कर दूँगी स्प्रेड चटपटा बनाने के लिए। मैं यहाँ लाल मिर्च स्प्रेड कर रही हूँ थोड़ा सा
ये बंद करो।
और थोड़ा सा स्प्रेड कर रही हूँ वाइट नमक, बस। और अब मुझे कुछ स्प्रेड नहीं करना है। तो गाइज़ मेरा पूरा चिप्स बन के तैयार हो गया है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। अगर अच्छी लगी होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। एंड हाँ, अगर वीडियो पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ऐसी easy recipes. तब तक के लिए bye bye, thank you for watching my video.